गुड मॉनिंग फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स अब हम लोग ओवरेट्स की यह प्रोब्लम सॉल्ब कर रहे हैं चले पढ़ते हैं अच्छी प्रोब्लम दिख रही है दा एवीसी कंपनी है फॉलिंग अकाउंट वैलेंस और डिस्टुबिशन ऑफ दा डारेक्ट चार्ज आपके प्रोडक्शन डेपार्टमेंट दे रखें सर्विस डेपार्टमेंट दे रखें ठीक है यह एलोकेटेड ओवरेट्स हैं और नीचे लिखें ओवरेट्स टूबी अपॉर्संट इसके बाद इनके बेसिज दे रखें नीचे पढ़ते हैं एक्सेंस चार्ज तू दा स्टोर इसके बाद जनरल ओवरेट प्लांट चार्जेज डिस्टूबीट ऑन दा बेसिज अपनमर अप्लोई ठीक है तो पिरपेर अन ओवरेट दिस्टूबीशन सम्री विच सपोर्टिंग स्टूल तू सूंपुटेशन इन बेसिज अव दिस्टूबीशन इन दिस्टूबीशन करते हैं सबसे पहले तो हम बनाते हैं स्टेट्मेंट स्टूइंग ओवरेड़ दिस्टूबीशन ठीक है जी चलिए यह हमारे सर्विस डिपार्टमेंट है यह हमारे प्रोड़क्शन डिपार्टमेंट है और यह हमारे तो देखिए यह मसीन और दूसरी है पैकिंग और यह हमारा है जनरल प्लांट और यह हमारा स्टूर है ठीक है जी अब इन्होंने कहा था कि वही सपोर्टिंग करके देना है चलिए तो इन्डारेक्ट लेवर क्वेश्चन में दे रखी है चार हजार तीन हजार दो हजार फाइप शिक्स फाइप जीरो इसके बाद है मेंटेनेंस माटेरियल यह टोटल भी लिख लेजें 14650 अब है मेंटेनेंस माटेरियल यह हमारा फाइप जीरो टू जीरो है अलग अलग डिपार्टमेंट में अठारा सो साथ सो बन जीरो टू जीरो फिप्टीन हंडेड फिर है मिसलेनियस सप्लाइज यह सत्रा सो पचास है चार सो एक हजार डेड़ सो एंड दो सो ठीक है जी फिर है सुप्रेंटेंडन की सेलरी वो चार जार है और वो सिर्फ आपके जनरल प्लांट प्र लगी है फिर है कोश्ट एंड पेरोल की सेलरी वो हमारी दस जार है फिर वो सिर्फ जनरल प्लांट में लगी है इसके अलावा हुमारे जो खर्चे हैं वो हैं overhead to be allocated तो अब हम एक working note बनाते हैं है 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 शेड्यूल ऑफ है ओबरेड एलोकेटेड है ठीक है जी हम उपर भी कर सकते थे बट्चुक इन्होंने बोला रेलेवेंट वर्किंग बना के करिए तो इसलिए हमने कर चलो वर्किंग बना लेते हैं यहां पर लिखेंगे हम basis यहां लिखेंगे amount यह यह machine के यह packing के यह general और यह store ठीक है पहले तो एक काम करें कि सारे खर्चे लेग दें यह power का है चपन सो इसके बाद रेंट है पांच अजार बुक से देख लीजेगा है फ्यूल है बारा सो इंसरेंस है छे सो चालीज टेक्सिस है बारा सो असटी और डेप्रीशेसन है शिक्स्टी पोर। था यहें हमारे कर्चे अजिए आजंग मेंदैंग गाता है dessira डेप्रिशेशन कितना है वन ने लिखाया इसमें स्वारी गलती होगी उनसे सारी खर्चे बने गलत गलत डाल दिये एक सेकेड़ चलिए यहां पर लिखेंगे हम डेप्रिशेशन ठीक है अब खर्चों की बात करें तो यह हैं आठ जार यह हैं बारह जार यह यह छे जार यह एक हजार यह हैं दो हजार और यह एक लाग ठीक है यह यह खर्चे में अब इन खर्चों को हमें एलोकेट करना है सूटेविल बेसिस पर तो देखें जैसे पावर है है तो पावर हमारे किस से बढ़ जाएंगे क्वेस्टन में कुछ ना कुछ दिया हुआ horse power दे रखे तो power तो हमारा बढ़ चाएगा horse power से rent बढ़ जाएगा हमारा एरिया से fuel fuel के लिए इन्होंने क्या दिया है इन्होंने radiator section दे रखे ठीक है इसके बाद insurance इसको हम investment मनलब जो आपकी पैसा लगा रखा है उस अमांट से आप लगा सकते हैं तो अब अगर मैं होस्त पावर से बाढ़ता हूं तो पैंतिस सो पाथ सो और एक हजार इस अमांट कम्स टू चपन सो आठ सो शोला सो ठीक है फ्लोर इस्पेस कितना है फ्लोर इस्पेस हमें दे रखा है दो अजार आठ सो चार सो शोला सो इसको बाटें देट कम्स टू पाच अजार दो अजार एक हजार चार सो इसी तरीके से फ्यूल को बाटेंगे रेडियेटर सेक्षन में तो बारह सो चोविस सो आठ सो शोडा सो ठीक है यह आएगा च्छेसो चालीस दो सो दस रुपे एंडेर सो ठीक है तो एक हजार का है तो यह इसी प्रोपोर्शन में 64,000, 20,000, 1,000, 15,000 और यह डबल हो जाएगा तो यह बारह सो चार सो बीस और तीम सो चीक है अब इसका टोटल कर लीजे तो यह आ रहा है हमारा, 77,720, 25,800, 2830, 22650, ओबर एड जो वरकिंग नोट 1 है उससे आ जाएंगे, ठीक है जी? कितना हो रहा है? 20 प्लस एक लाग ना जा रहा है इसका टोटल 1,29,000, 1,29,000 तो यह इसमें गया 7720, 25800, 2830 and 22650, ओब इसका टोटल करने है इसका जाएंगे तोटल करेंगे ठीक है अब यह टोटल ओवरेट्स को हमें डिस्टिब्यूट करना है तो दूसरा जो वरकिंग नोट होगा या दूसरा नोट होगा होगा डिस्टिबीशन अब सर्विस डिपार्टमेंट ओवरेट्स यह दोबारा बना लेते हैं बैसे तो हम लोग यह की में बनाते हैं चली बना लेते हैं यह हमारा मसीन साब है यह पैकिंग है यह जनरल प्लांट है और यह हमारा स्टोर है ओवरेट जो कोस्ट है वो है इसकी 83920, 3500, 20,000 and 30,000 सही है अब देखिए इससे बाटना है तो पढ़े क्याल बाटने का तरीका है मशीन पैकिंग और जनरल यह बटेगा मेंट्रिनेंस का ठीक है तो पहले हम इस्टोर एंड मेंट्रिनेंस को बाटते हैं यहां से 30,000 कम होंगे तो यहां पर 30% 9,000 आएगा और यहां 15,000 आएगा अब जनरल प्लांट के कि ओवरेड को हम डिस्टिब्यूट करेंगे तो यह 29,000 और यहां नहीं क्या बोला था कि कि नम्मर आप इंप्लाई के वेसिस पर नम्मर आप इंप्लाई हमारे देखे कितने हैं 20 10 5 20 10 5 यानि कि 35 तो 29,000 20 10 5 में बाट ही है यह आ रहा है मारा 16 571 8286 & 4143 ठीक है अब फिर से इस्टोर को बाट दीजे तो यह माइनस 4143 होगा यहां पर 30% जाएगा 1242 829 2072 अब फिर से जनरल को बाट दीजे तो यहां पर 20 10 5 में 177 यह माइनस 1242 कम हो जाएगा और यह हो जाएगा 355 & 710 अब फिर से इस्टोर को बाट दीजे क्वेस्टन में बोला था तीन बार माटना है तो यहां पर माइनस 177 करेंगे तो यह होगा 53 प्लस और यहां पर 88 & 36 and the last is अब जनरल प्लांट को बाटेंगे तो हम 20 इस्टू 10 में बाटेंगे तो यह 35 और 18 में बाटेंगे अब इस बारे से रिख बाटेंगे तो इसका खर्चा आएगा 1-1-8-3-9-6-4-6-0-2-4 ठीक है फ्रेंट्स तो यह जनरल ओवरेट्स को फिर से डिस्टूइट किया गया है यहां पर 20-10-5 में ही इस्टूइट किया गया है यह पहली बार यह दूसरी बार और यह तीसरी बार क्वेश्चन में बूला था तीन बार करना है चलिए तो यह सिंपिल सिंपिल प्रॉब्लम थी दिखने में थोड़ी सी लंबी कटिन लगती है वट आपने देखा कि कोई इसमें ज् पूरा चेप्टर आपको अच्छी तरह समझ आएगा आ गया है थेंक्यू